वेल्कम टो मैं चैनल मैंथेन मैंडिसें तुलेय अवर टॉपिक इस लीनियर इक्वेशन इन वन वैरियेबल पार्ट तू वर्ड प्रॉब्लम ठीक है तो सबसे जादा स्टुडेंट्स आप लोगों को प्रॉब्लम होती है वर्ड प्रॉब्लम में तो मैं इसे ऐसे बताती ह जिससे आप लोग बहुत असानी से वर्ड प्रॉब्लम को कर सकते हैं ठीक है तो वर्ड प्रॉब्लम में कुछ जो मैंट पॉइंट होते हैं उनको ध्यान रखना है जैसे यह बोलता है more than more than more than बोलता है less than बोलता है twice बोलता है thrice बोलता है twice मतलब उनको two से करना है, more than मतलब हम यू से उन्ना उसमें add करना है, more than मतलब हमें add करना है, twice मतलब two से multiply करना है, तो हम पहला question देते हैं, the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 meter, the perimeter of a rectangular swimming pool is, आप हमें एक rectangular ऐसा मना लेते हैं, rough, और इसका हमें perimeter बोलता है, 1, 154 meter, perimeter क्या होता है, पिछली क्लासों में हम पढ़ चुकेंगी perimeter क्या होता है, यह दि मैं लिख तूँ A, P, C और D, तो perimeter क्या होता है, AB plus BC plus CD plus DA, इसको बोलते हैं हम क्या, perimeter, तो the perimeter of a rectangular swimming pool is 154, its length is 2 meter more than, twice its breadth, ठीक है, its length is 2 meter more than, twice its breadth, तो हम क्या करेंगे, इसकी जो breadth है, इसको क्या माल लेंगे, हम माल लेंगे, इसकी दत को X, तो X का twice, X का twice करने बोल रहा है, तो हमने इसे कर दिया, 2X, और 2 meter more than twice, तो 2 meter more than twice कर लिया, ठीक है, जैसा question में बोला है, exactly same बस हम को समझ की करना है, क्या बोला है, 2 meter more than twice its breadth, तो पहले breath को माना, breath को twice किया, और twice हो क्या क्या, 2 more than कर लिया, 2 meter more than कर लिया, तो यह हो गया, हमाना, क्योंकि एक rectangular swimming pool बोला था, तो rectangle क्या होता है, यह 2X plus 2 है तो, यह भी 2X plus 2, और इसे हमने X माना तो, यह भी X, आप यह question ही ता, simple हो गया, कैसे करेंगे इसे, एक दम simple हो गया, है ना, तो perimeter हमारा क्या होता है, perimeter हमारा होता है, X plus 2X plus 2 plus X plus 2X plus 2 is equal to 154 meter, जो कि हमको given in, तो क्या हो गया, X plus 2X, 3X, 4X, 5X, 6X, 6X plus 4, 6X, 6X plus 4, equal to 154 meter, यह equation बन जाएगा, उसके बाद तो आप असानी से solve कर सकते हैं, चीक है, तो 6X is equal to 154 minus 4, 6X is equal to 150, X is equal to 150, divided by 6, तो यह कितने times जाएगा, 6, 2s are, 6, 2s are 12, और 3s, 6, 5s are 30, तो यह होगी हमारा breath, तो breath कितना आया हमारा, 25 तो X की value आ गई, 25 तो हमारी length कितनी होगी, 25 into 2 plus 2, तो 52, तो यह हमारा answer होगे, 52 meter और 25 meter, तेक हैं, तो हमको main जो word है, उनको समझना है, more than मतलब हमको add करना है, क्या किया हमने plus 2 किया, 2 meter more than मतलब हमको 2 add करना है, twice मतलब हमको 2 का multiply करना है, अगर यह twice बोलता, तो हमको 3 का multiply करना है, 2 meter more than, अगर बोलता 5 meter more than, तो हम plus 5 करतें तो इस तरीके से हम solve करेंगे word problem को तो इसमें हमको दो चीजें पता चले एक क्या more than कैसे करते हैं twice कैसे करते हैं यह बहुत सारी question में आएगा इसलिए मैंने question गिया है ताकि जादा में समझ मैं और less than बोलता 2 meter less than बोलता तो क्या करते minus करेंगी twice बोलेगा तो multiply करेंगी चीक है और times बोलता है तो भी multiply करते हैं ठीक है 2 meter more than 2 times its breadth ऐसा बोलता तो 2 times its breadth मतलब 2x plus 2 करते हैं तो times मतलब भी multiply होता है twice मतलब भी 2 का multiply 2 times बोलता है 2 का multiply तो यह question हमारा solved होगया ठीक है अब हमारा next question है कि 3 consecutive integer are such that when they are taken in increasing order and multiplied by 2, 3, 4 respectively they add up to 74 find this number means 3 consecutive तो सबसे बेले इसमें वाड़े consecutive consecutive months linear मतलब एक सांथ वाली जैसे 1, 2, 3 यह 3 consecutive number है है ना मतलब लगातार वाली number तो हम कैसे मान सकते हैं इसको consecutive कैसे मान सकते हैं हम अगर यह 1x लेते हैं तो दूसरा क्या होगा x plus 1 3rd number क्या होगा x plus 2 तो यह हमारी 3 consecutive number होगा है ठीक है इंटीज़नार सबसे लेट वेन दे आर टेकन in increasing order क्यों हमने increasing order में ले लिया अगर हमको decreasing order बोल देता तो हम कैसे रेते x x minus 1 और x minus 2 यह हमारी क्या है decreasing order में consecutive number है और यह increasing order में consecutive number है अब बोलता है multiply by 2, 3, 4 respectively मतलब एक को 2 से करना है इसको 3 से करना है और 4 से करना है क्यों क्योंकि यह respectively उसकी है तो multiply बोला है multiply by 2, 3, 4 respectively ठीक है तो हम क्या करेंगे इसको multiply कर देंगे 2 से इसको कर देंगे 3 से और इसको कर देंगे 4 से अब ये तीन नंबर हो गए अब इसको add करना है और कितना आना चाहिए 74 यह बोड़ा है कि add करने से क्या आना add up 274 यह तो टर्रेक लिखा हुआ add up 274 फाइं इस नंबर अब हम इसको add कर लेंगे ठीक है तो 2x plus 3 x plus 1 plus 4 x plus 2 अब इसको add करने से क्या ना चाहिए 74 आना चाहिए चीक है तो इसको add करने से क्या ना चाहिए 74 आब हम इसे solve कर लेते अब इसके यह तो हमाले linear equation पर लेंगे ना तो हमेसे असानी से solve कर सकते 2x plus 3x plus 3 plus 4x plus 8 equals to 74 है ना तो 2x plus 3x plus 4x कितना हुग या 4, 3, 7, 8, 9 9x और plus 11 is equal to 74 चीक है 9x equal to 74 minus 11 तो 9x is equal to 63 और x is equal to 7 क्यों क्योंकि 9 से इसका दिवाइड होगा तो क्या आएगा? 7 और तो हमारी consecutive नमबर क्या होगा है? 7 और फिर 8 और 9 यह हमारी नमबर होगा यह हमारा होगा answer तो क्योंकि x और x plus 1 और x plus 2 तो यह 3 consecutive नमबर होगा है ठीक है? तो इसमें हमको क्या बता चला? यह बढ़ा एक तो यह consecutive consecutive मतलब हमको लगातार लेना है लगातार वाली नमबर increasing order मतलब हमको 1, 2, 3 ऐसे लेना है ठीक है? और अगर decreasing order बोलता तो हम minus करके रेते ठीक है? multiply मतलब अभी उसमें multiply करना है respectively 2, 3, 4 respectively उसमें multiply करना है तो उसमें multiply कर दिया और add तो इसमें किनी चीज़े आई? एक तो इसमें consecutive का लगाना है multiplied को लगाना है 2, 3, 4 respectively multiply लगाना है और एक add लगाना है इसमें 3 जो है वो हमने use किये है तो यह कुछ हमको याद रखने है जैसे एक तो है multiply जब use करता है तो multiply के लिए times भी use करता है twice भी use करता है two times multiply करने के लिए twice use करता है thrice भी use करता है कुछ question में है ना? और यह अपन multiply करने के लिए यूज करता है और more than add करने के लिए use करता है more than किसलिये use करता है add करने के लिए less than किसलिये use करता है? subtract करने के लिए या तो direct subtract बोल देता है या तो फिर वो less than बोलता है ठीक है तो ये कुछ बार धिया रखेंगे तो मेरे third problem बहुर दसान हुचाहिए अब थर्ड प्रॉब्लम है हमाला रैशनल नमबर is such that when we multiply it 5 by 2 and add 2 by 3 तो इसमें हमें क्या रिखा है? add, ठीक है? पर एक हमारी confusion होथी कि जैसे ही रैशनल नमबर वो लेता है हमारी imagine में होता है P by Q पर हम क्या लेता है? सिर्फ एक ही variable लेना है हम हमारा रैशनल नमबर X मानेंगे तो चलो माल लिया हमने हमने ही हमारा रैशनल नमबर क्या है? X है, is such that when we multiply it 5 by 2 अब इसको बोल रहा है कि इसको multiply कर 2 5 by 2 से कर दिया हमने और add add 2 by 3 to the product तो ये जो हमारा product का रहा है इसमें हमको add कर दिया 2 by 3 हमने add कर दिया you get minus 7 upon 12 ठीक है, you get minus 7 upon 12 तो ये हमारा हो गया linear equation ठीक है, अब इस तरीकी linear equation को कैसे solve करना बता है इस तरीकी के linear equation देखो क्या है numerator upon denominator तो हम क्या करते है इसमें? LCM लेते हैं ना LCM लेने बता हैं ना 5X upon 2 plus 2 by 3 और ये हो गया, minus 7 upon 12 तो इसमें add भी है numerator upon denominator तो क्या करना है होए? हमें इसमें LCM लेना है ठीक है, तो मारा LCM कितना होगा? कैसे निखाते हैं LCM? 3, 2 और 12 इसके LCM निखाने हैं तो 2 by 2, 2, 6 जाओ 3 तो रहेंगे हैं अब 3 by 3, 3, 2's are 6 है ना? 2, 1's are 2 तो कितना है? 3, 2's are 6 और 6, 2's are 12 तो हम 12 का multiply कर देंगे ये दोनों side है ना? तो हम यहाँ पे 12 in 2 तो यहाँ पे भी 12 in 2 और यहाँ पे भी 12 in 2 तो यह 12 यह 12 तो कैसा? 2, 6's are 12 और 3, 4's are 12 तो यह क्या होगा? 6, 5's are 30X और यह क्या होगा हमारा? 4, 2's are 8 और यह क्या होगा हमारा? minus 7 ठीक है? अब ऐसे हाँ यह LCM को बेत रहा है यहाँ से रावेती हूँ और यह होगा हमारा ठीक है? 30X equal to minus 7 और minus 8 यह कितना होगा? minus 15 और यह होगा 30X तो X की value क्या होगी? minus 15 upon 30 या फिर minus 1 upon 2 है न? 15 तूसा 30 इसका हमारा आंसर क्या हुआ? X is equal to minus 1 upon 2 तो हमारा rational number क्या है? minus 1 upon 2 यह है तो P value की form में पर जना में मानना होता है तो हम क्या लेते हैं? X लेते हैं क्यों? क्योंकि हमें 1 variable पढ़ना है क्या पढ़ना है? 1 variable पढ़ना है P और Q लेंगे? क्या? नहीं ठीक है? तो इस तरीके से हम word problem को solve करते हैं और इसमें कुछ-कुछ जो main point है उनको हमको धियान रखना है जैसे इसमें consecutive है multiply है respectively है और इसमें add up है multiply है इस तरीके से हमको धियान रखना है इसके बाद कुछ question होते हैं जिसमें एक ratio वाले question होते हैं age वाले question होते हैं और percent वाले question होते हैं तो अब हम उसे देखते हैं, ठीक, तो next question is, next question is about age, ठीक है, तो हम को age कैसे, हम age बाले question कैसे solve करते हैं, इसको देखते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो उसकी मादर की क्या होगी, हम थो हम ठीक ही, ठीक है, ठीक है, थीक है, तो 6 सेक सो इता है, ठीक है, ठीक है, तो 6 सें सो रही कोगी, 6 ताय मोलाता, suppose is 5 years from now, मतलब 5 years from now, means present say 5 years, ठीक है, ठीक है, तो present say 5 years कि नही и हो जाहेगी, x plus 5 हो जाएगी, है ना, so whose age 5 years from now will be 1 third of his mother's presentage, mother's presentage क्या है, 6x and 3, ठीक है, 6x कर इतना हो जाएगी, 1 third हो जाएगी, 1 third means multiply 1 by 3, 1 third हो जाएगी, ठीक है, after 5 years means ये हो गया, x plus 5, 5 years from now 5 years, ठीक है, तो ये हो गया हमारा equation, अब हम इसे असानी से, स्वाल कर सकते हैं, कैसे करेंगी हाँ, x plus 5 equals to ये, 3 to the 6, equal to 2x, तो x is equal to कितना हो गया, 5, तो सुपु की एज कितनी हो गया, 5, और उसकी मदर की एज कितनी हो गया, 6 into 5, 30, ठीक है, ये हो गया हमारा, तो इसमें क्या था, इसमें था, एक तो 6 time on from now, लिखो, from now, कभी-कभी ये हम से mistake होती, कि जैसे ही हमको 5 years from now होता, तो हम दोनों की एज में plus 5 कर देते हैं, पर इसमें clearly लिखा हुआ है, कि one third of his mother's present day, ये क्या लिखा हुआ है, present day, तो हमें question बहुत थ्यान से पढ़ना है, ताकि ऐसी गलती ना हो, तो ये वाला question हो गया, तो मैं से रफ कर देती हूँ, ठीक है, तो ये हमारा एक age वाला question हो गया, ठीक है, और अब आता है, ये ratio बाला question, इसमें age भी है और ratio भी है, ठीक है, तो अब आज अब हरी आज से चार साल की बाद, आज से चार साल बाद, 4 year from now, the ratio of their ages will be 3 by 4, ठीक है, तो अभी क्या है, अभी तो 5X है और 7X है, क्योंकि हमने माल लिया कि ये X है, 5X है और 7X है, तो हम इसमें X मानते ही क्या, नहीं, जो हमारा ratio given कुटा है, the age of Harry and Harry are in the ratio of 5 by 7, 5 ratio 7, ठीक है, तो हम क्या मानते हैं, हम मानते हैं कि हमारी ages क्या है, present is क्या है, 5X और 7X है, X पान रहे कि किसी को नहीं, इसमें हमको ratio में क्या मानना रहता है, 5X और 7X, ठीक है, from now, the ratio of their ages will be 3, ratio 4, ठीक है, come from now, 4 years from now, तो अभी जब 5X है, तो 4 years, after 4 years क्या होगी, 5X और 4, ठीक है, और, हाँ, तो इनका ratio क्या है, 7X plus 4, इसकी किन्दी हो जाएगी, हैरी की, हैरी की हो जाएगी, after 4 years, 7X plus 4, अब इन दोनों का जो ratio है, वो बुला है, 3 by 4, ठीक है, तो इस तरीके के question में हमें क्या बताया है, numerator, numerator, upon denominator, और numerator, upon denominator, इस तरीके के question को कैसे solve करते, cross multiply करते, ठीक है, तो अब को just cross multiply करना है, ठीक है, तो यह हो गया, 3, 7X plus 4, equal to 4, 5X plus 4, तो 7, 3 is a 21X plus 4, 3 is a 12, 4, 5 is a 20X, और 4, 4 is a 16, तो यह हो गया, हमारा X equals to 16 minus 12, X is equal to 4, तो X is equal to 4 यह answer हो गया, अक्सर स्टुनेट्स यह गलती करते हैं कि X is equal to 4 आगे, तो यह हमारा answer आगया, पर यह answer हो गया, नहीं, हमें क्या लिकाला है, present age, find their present age, तो हमारे present age क्या है, 5X है और 7X है, तो हमारे क्या होगी age, 5, 4's are 20, 5 into 4 और 7 into 4, 28, तो हमारा answer क्या होगर, 20 और 28, हरी और हरी, तो इस तरीके से हम ratio वारे problem solve करते हैं, इसमें क्या रहता है वे, कि हमको X की वाले तो हम find करके, हम अंसरी गलती करते हैं, कि हम इसे answer लिख देते हैं, तो जो हमने माना है, जिसको हमने माना है, suppose 5X और 7X present is a Q, क्योंकि हमको इसका ratio गिवन रहता है, तो हम X नहीं मानते हैं, हम क्या मनते हैं? 5X और 7X मानते हैं, बाव की बाव क। है य क्योंकिका मैं टॉब एक है,